हेलो फ्रेंड्स आपका एक बार हमरे चैनल में फिर से स्वागत है अगर आपने हमरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दो तक ही आपको हर रोज नहीं नहीं टेक्नोजी लेंज करने को मिले और नया-nyया कुछ जानने को सेखने को मिल सकता है हिंदी लेंगवेज में हमारी भारतीय लेंगवेज में तो दोस्तों आज से हम चैस का शुरुआत करने जा रहे हैं चेस में आपका इंटरेस्ट बना रहे, चेस में आप लगातार अच्छी अच्छी गेम जीत सके, उसके लिए मैं सबसे पहले चेस का जो एडवांटेजिस है कि चेस खेलने से क्या हमें फाइदा हो सकता है, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा ताकि आपका इंटरेस्ट च यह हुए है, सबसे पहले chess, किन-किन chess कौन खेल सकता है, मतलब कोई भी एक बच्चे से लेकर एक बड़ी उमर के बुजूर्ग भी यह chess खेल सकते है, chess खेलने से आपकी memory improve होगी, definitely अगर आप study कर रहे हो, तो study में chess आपको बहुत ही helpful रहेगा, कि आप कम time में, कम effort से जादा marks ल सकते हो, क्योंकि chess definitely आपका जो concentration है, memory है, वो increase करता है, तो यह मैंने कुछ advantages list out किया हुआ है, chess improves memories, it will be improves, concentration, chess से हमारा concentration बहुत ही बढ़ता है, और मैं तो मानता हूँ कि हर रोज, हर रोज नहीं, तो जब भी आपको time मिले, आपको chess game खिलना ही चाहिए, chess game से आपका जो concentration है, वो improve होगा, आपका जो will power है, वो improve होगा, memory है, वो improve होगी, वो आपको definitely future में, study में, कुछ भी decision लेने में, बहुत ज़्यादा helpful रहेगा, आप fully attention के साथ present condition को आप face कर सकते हो, अगर आप study करते हो, तो fully concentration के साथ आप study कर पाओगे, so by playing chess, we can also improve the fully attention, Chess is just like a fun game, हो सकता है कि आप starting में अगर आप chess खेलते हो, तो आपको बहुत ही ज़्यादा frustration लगे, बहुत ही ज़्यादा कुछ rules regulation पता नहीं हो, लेकिन chess जो है वो एक तो fun game है, एक बार अगर आपको आप उसके rules regulation शेक्ष जाओगे, तो chess खेलना बहुत ही आसान रहेगा, Chess helps to improve brain functions and it will be exercise your brain very much, it will be also improve your solving skills, अगर आप maths याप कोई भी numerical solve कर रहे हो, और numerical के base अगर आपको subject पढ़ रहे हो, तो वो subject solving करने में chess आपको ज़्यादा helpful रहेगा, क्योंकि मैंने chess के मदद से maths में out of 100, I got 99 marks in my graduate level, So I definitely tell you, मैं आपको forcefully कह सकता हूँ कि chess से आपका maths जो है, concentration, मलतब calculation subject जो है, उसके उपर आप बहुत ही अच्छे score कर सकते हो, Chess also helps to improve planning skills, for sight, अगर आप कुछ planning करना चाहते हो, future में, तो वो सब कुछ आप chess से बहुत easily कर सकते हो, क्योंकि chess खेलना मतलब कि आपको planning के साथ, strategy के साथ खेलना होता है, Chess का जो set है, वो बहुत ही cheap, मतलब कम rate में मिल सकता है आपको, और वो जो set है, वो बहुत चादा space occupy भी नहीं करता, और दो लोगों के साथ आप chess खेल सकते हो, उसमें white pieces, black pieces, सब कुछ होता है, तो यह basic अरी यह video chess के advantages show करने के लिए था, तकि आपका interest chess पे बढ़ा रहे, और आप chess पे नया नया trips, tricks और उसकी strategies सिख सको, Thank you. झाल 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 झाल